इस्थानी निकाल चुनाओं से पहले पहुँचेगा आरजे रमजाजर आपके नगर या गाउं में और जनता पूछेगी सवाल ताल भोग के बलावदा बजार जीले के भाटा पारा छेत्र अंतरगत ग्राम हस्दा में पढ़ाई करने गए दो मासुम बच्चों को बिच्चू ने डंक मार दिया इस गटना से पूरे स्कूल के बच्चे दहसत में आ गए दरसल इस मामले में सिक्षा विभाग की पूरी लापरवाही बरतने की बातें सामने आ रही है भूपे शरकार दौरा सिक्षा के इस्तर को बढ़ाने के लिए अथक प्रयास किये जा रहे हैं लेकिन बलौदा बजार सिक्षा विभाग द्वारा लापरवाही पुर्वक बच्चों की जिंदगी के साथ खिलवार किया जा रहा है। आपको बता दें कि यह घटना इस्कूल की जरज़र स्थिती की बज़ा से हुई है, इस्कूल की स्थिती इतनी दैनी है कि छात्रों को पठन पाठन करने में काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। वही विभाग मौनवरत धारन किये किसी अनहुनी घटना का इंतजार करते बैठे हैं। इतना ही नहीं, हमारी आरजे रमजाजर की टीम दोरा जब इस सम्मन में विकासखंड सिक्षा अधिकारी से बात की गई, तो उनके दोरा इस घटना के बारे में कोई जानकारी नहीं होने की बात करते पडला झाल लिया गया। वहीं अगर इतनी बड़ी घटना होने के बाद भी हेडमास्टर दोरा अधिकारी को सूचना नहीं दिया गया है या बताना लाजबी होगा कि सिक्षविभाग के अधिकारीयों की रवये इसी तरह रहा तो आज सिर्फ दो बच्चों के साथ घटितिया घटना बड़ा रू अधिक लगा थे बैटे रहे इस तब इच्छी काटी से कौन सबाँ रहे हैं इसकूल के काना में इसकूल के बड़ से बत्तर बनी होई है लेकिन देखने वाली बात होगी कि आखिर कब तक स्कूल की देनी इस्थिती में सुरार करवाया जाता है रहा है क्लास के अंदर कटा है सर भी जी जी कौन से इसकूल है सब्सक्राश की प्रात्मी साल रहा है बलादा बजार से गीता घृतलहरे के साथ मनारण बंजारे की रिपोर्ट आर जे रमजाजर अगर आप चाहते हैं मीडिया में अपना करियर बनाना रिपोर्टर राइटर या फिर एडिटर बनना तो आज ही संपर्क करें आज है रमजाजर में हमारा पता है सुठीखा इन वाइपस रोड पढाव चौक मुगेली